किसान आंदोलन को धार देने के लिए हरियाणा के जींद में महापंचायत का आयोजन किया गया। इस दौरान महापंचायत में बना हुआ मंच अचानक टूट गया। जिस दौरान मंच टूटा उस दौरान भारतीय किसान यूनियन प्रमुख राकेश टिकैत और अन्य किसान नेता वहां बैठे हुए थे। दरअसल ये महापंचायत जींद के कंडेला गांव में आयोजित हुई है, जिसमें कई खाप नेताओं ने भी हिस्सा लिया। इसका आयोजन टेकराम कंडेला की अगुवाई में सर्वजातीय कंडेला खाप ने किया। कृषि कानूनों को लेकर संसद में विपक्षी दलों ने मोदी सरकार के खिलाफ हंगामा करते हुए जमकर नारेबाजी की। इस दौरान राज्यसभा के उपसभापति ने आपके तीनों सांसदों को दिन भर की कार्रवाई के लिए निलंबित कर दिया। वहीं विपक्ष के नेता गुलाम नबी आजाद ने सरकार से इस कानून को वापस लेने की अपील की। साथ ही सपा सांसद रामगोपाल यादव ने किसानों की बात नहीं सुने जाने पर नाराजगी जाहिर की है। हालांकि बीजेपी के सांसद विजय सिंह तोमर ने राज्यसभा में चर्चा के दौरान कहा कि नए कृषि कानून से छोटे और सीमांत किसानों को ज्यादा फायदा होगा। कृषि कानूनों को लेकर किसान संगठनों और सरकार के बीच टकराव बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में एक बार फिर किसान नेता राकेश टिकैत ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि हमने सरकार को अक्टूबर तक का समय दिया है। अगर सरकार हमें नहीं सुनती है तो हम चालीस लाख ट्रैक्टरों के साथ देशव्यापी ट्रैक्टर रैली करेंगे। राकेश टिकैत ने कहा कि हमारा नारा है, कानून वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं। उन्होंने आगे बताया कि यह आंदोलन जल्द समाप्त नहीं होगा बल्कि अक्टूबर तक चलेगा। छब्बीस जनवरी को किसानों की ट्रैक्टर परेड के दौरान हुई हिंसा को लेकर दिल्ली पुलिस ने सख्त रुख अपनाया है। पुलिस ने छब्बीस जनवरी को उत्पात मचाने वाले बारह लोगों की तस्वीरें जारी की हैं। इसके साथ ही दिल्ली पुलिस ने हिंसा के आरोपी पंजाबी कलाकार दीप सिद्धू पर इनाम घोषित किया है। दिल्ली पुलिस ने दीप सिद्धू, जुगराज सिंह, गुरजोत सिंह और गुरजंत सिंह की गिरफ्तारी की सूचना देने वाले को एक लाख रुपए का नकद इनाम देने की घोषणा की है। वहीं हिंसा में कथित संलिप्तता के लिए जाजबीर सिंह, बूटा सिंह, सुखदेव सिंह और इकबाल सिंह की गिरफ्तारी के लिए प्रत्येक को पचास हजार रुपए देने की घोषणा की है। अमेरिका की टॉप स्टार रेहाना और पर्यावरण एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग ने दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन का समर्थन किया है। रेहाना ने अपने ट्विटर हैंडल से किसानों के समर्थन में ट्वीट करते हुए लिखा कि हम किसानों की बात क्यों नहीं कर रहे, तो वहीं ग्रेटा थनबर्ग ने कहा कि हम भारत में किसानों के प्रदर्शन में एकजुटता से खड़े हैं। हालांकि रेहाना के ट्वीट पर कंगना समेत कई नामी हस्तियों ने निशाना साधा है। वहीं मोदी सरकार ने भी विदेशी हस्तियों के बयान पर एक सख्त बयान जारी किया है। सरकार ने अपने इस बयान में सनसनीखेज सोशल मीडिया हैशटैग और कमेंट्स के लालच के खिलाफ चेतावनी दी है और कहा कि ये प्रदर्शन भारत के बहुत छोटे हिस्से से आने वाले किसान कर रहे हैं।
राजधानी दिल्ली में हुए हिंसक प्रदर्शन के बाद बिहार सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। नीतीश कुमार ने मंगलवार को एक नया फरमान जारी किया, जिसमें कहा गया है कि अगर राज्य में कोई प्रदर्शन करता है तो फिर पुलिस के द्वारा उसका आचरण प्रमाण पत्र खराब किया जा सकता है। पुलिस महानिदेशक ए के सिंघल की ओर से जारी किए गए इस फरमान में कहा गया है कि सरकारी ठेका, सरकारी नौकरी, हथियार का लाइसेंस और पासपोर्ट के लिए पुलिस सत्यापन प्रतिवेदन लेना आवश्यक है। वहीं तेजस्वी यादव ने सरकार के इस फैसले की तुलना मुसोलिनी और हिटलर से करते हुए सरकार पर ही सवाल उठाए हैं। बेंगलुरु में एशिया के सबसे बड़ा एरो इंडिया शो की शुरुआत हो चुकी है। एरो इंडिया शो में भारतीय नौसेना के सूर्य किरण एरोबेटिक और सारंग हेलीकॉप्टर ने एक टीम ने एरोबेटिक प्रदर्शन किया। इसके अलावा अमेरिकी B one B Lancer aircraft ने भी कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस विमान को संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण डकोटा के किसी एयरबेस से उड़ान भरकर बेंगलुरु तक आने में छब्बीस घंटे लगा है। ये कार्यक्रम पांच फरवरी तक चलेगा और इस कार्यक्रम में भारत की ताकत का प्रदर्शन किया जाएगा। इस कार्यक्रम में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत सेना के तीनों प्रमुख शामिल हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी ने एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। उन्होंने इशारों इशारों में पीएम मोदी को तानाशाह कहा है। राहुल ने ट्वीट कर एम से शुरू होने वाले सात तानाशाहों के नाम बताए हैं। हालांकि राहुल गांधी की इस लिस्ट में नरेंद्र मोदी का नाम नहीं है, लेकिन उन्होंने लिखा है क्यों कई तानाशाहों के नाम ऐसे हैं जो एम से शुरू होते हैं। ट्वीट में राहुल गांधी ने सात नाम भी बताए हैं, जिसमें Marcos, Mussolini, Milosevic, Mubarak, Mobutu, Musharraf और मिकोम्बेरो शामिल हैं। अपने बयानों के चलते चर्चा में रहे बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट स्वामी ओम का निधन हो गया है। स्वामी ओम ने गाजियाबाद के लोनी स्थित डी एल एफ अंकुर विहार में अंतिम सांस ली। वो बीते कई महीनों से बीमार थे और तीन महीने पहले उन्हें कोरोना भी हुआ था। बताया जा रहा है कि कोरोना ठीक होने के बाद भी कमजोरी के कारण चलने फिरने में काफी परेशानी हो रही थी, जिसके बाद उन्हें आधे शरीर में पैरालिसिस भी हो गया था। पंद्रह दिन पहले पैरालिसिस होने के कारण उनकी हालत बिगड़ गई। आज सुबह उन्होंने अंतिम सांस ली। ऑस्ट्रेलिया में भारत की ऐतिहासिक जीत में अहम भूमिका निभाने वाले खिलाड़ियों में शामिल विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को आई सी सी के महीने के सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी के पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने पहली बार महीने के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए नामांकन दिया है। इस पुरस्कार के जरिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले पुरुष और महिला खिलाड़ियों को पूरी साल मान्यता मिलेगी।